हुमियो रीडर के यूटूब चैनल पर मैं डाक्टर मिराज अंसारी आपका स्वागत करता हूँ आज हम आपको अपडेट लेकर आए हैं हुमिय पैथी से जुरू ही बहुत भी बड़ी कवर है राश्टी हुमिय पैथी आयोक के दौरा जो है अभी कुछी समय पहले जो है कि एक कमेंट और सजेशन के लिए एक नूटिज भी जारी किया गया जिसमें कहा गया था कि हुमिय में कुछ नए बदलाव किये जाए हुमिय पैथी कोरसेज में जैसे कि मौडर्न मेडिसिन या मौडर्न फार्मेकोलाजी को सामिल किया जाए उसके बारे में लोगों से कमेंट भी मांगा गया था और इसके बारे में लगातार जो है हुमिय रीडर यानि कि हम से जो है कि हो रहा है और हमें उम्मीद है कि जो नया सत्र है और उसमें जो है कि माडर्न मेडिसिन को कासामिल किया जा सकता है लेकिन अभी आफिसियल जो बयान है या आफिसिली तोर पर राश्टी होमेपेटी आयो कि इसके बारे में कोई भी जानकारी देगा लेकिन जहां तक ऐसा माना जा रहा है जो जौब की फैकल्टी है या जौब की सुविदा है उसको ध्यार में रखते हुए एंसी एच इस पर बिचार कर सकता है कि मौडन फार्मेकोलाजी को हुमिपेथी में का सामिल किया जाए बाकी जो है कि अभी ये पूर्टर जो है कि आफिसियल अभी तक कोई भी जब से या कोई भी जो है कि आदेज जारी नहीं किया गया है और उस पर बिचार भी हो रहा है मौडन फार्मेकोलाजी पर लेकिन उमीद है कि बहुत जल्दी मौडन फार्मेकोलाजी को हुमिपेथी में सामिल कर लिया जाएगा और जहा तक कमेंट और सजेशन की बात है त क्योंकि अगर modern pharmacology होमेपैथी में सामिल कर लिया जाता है तो होमेपैथी में रोजगार के आवसर बहुत ज़्यादा संख्या में बढ़ जाएंगे स्यच्चों के जो पदों पर हजारों की संख्या में लाकों की संख्या में भरती होने वाली है उसमें होमेपैथी की योगिता भी करी जाएगी या होमेपैथी को भी उसमें सामिल किया जा सकता है और साथ में जो होमेपैथी में रोजगार की कमी हो रही है या जॉप की कमी हो रही है उसको भी दूर किया जा सकता है तो यह उम्minist है कि जो नया सत्र है उसमें राष्टी ओमेपेती आयोग द्रारा modern pharmacologia का course जो है सामिल किया जाएगा लेकिन अभी जो है पूरत ये राष्टी ओमेपेती आयोग को ही निर्णा लेना है कि ये सामिल किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है लेकिन अगर देखा जाए तो देज़ भर से जादा से जादा संख्या में लोगों ने modern pharmacology के पच्छ में ही comment और suggestion दिया है तो ये एक update है जो आप homey reader की तरफ से देख रहे हैं आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें जरूर बताईए और साथ में अगर आप मारे homey reader की यूट्व चैनल पर नए हैं तो homey reader की यूट्व चैनल को लाइए और सब्सक्राइब करना न भूलिए क्योंकि homey reader ये एक ऐसा platform है जो homey पैथी जगस से जुरू हुई खबरों से लगातार आपको रूब रूब कराता रहा है और कराता रहेगा homey reader देखने के लिए आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत धन्यवादे